गाइज मार्वल के वांडा विजन की नई स्पिन उफ स्रीज अगाथा ओल अलोंग डिजनी प्लस सोट स्टार पे प्रीमियर हो चुकी है अगर अब तक आपने इसके दोनों ही एपिसोड देख लिए होंगे यहां वांडा का स्पेल अगाथा पे अभी भी वर्क कर रहा था करीब करीब तीन साल से अगर आपको याद हो तो वांडा ने अगाथा को वेस्ट व्यू में ट्रैप कर दिया था बिना मैजिक के इसलिए अगाथा को ऐसा सच में लग रहा था कि वो एक डिटेक्टिव है गाइज एपिसोड सुरू होता है अगाथा का एक डेट बोडी का वेरिफिकेशन करते हुए और यहां ओफिसर हब अगाथा को कहता है कि पानी के बहाओ के साथ आई है यह लास और लास किसी भारी चीज से कुछली गई है और हाथों की उंगलिया भी काली है इसलिए हम सबको पता है कि यह लास किसकी है डॉक्टर स्टेंज इन दे मल्टिवर्स ओप मैंडनेस में वोंडा ने अपने उपर माउंट वंडगर को गिरा की सैक्रिपाइस किया था और यहां डेटेटिव हब इसी का रेफरेंस देता है दूसरी तरफ जंगल में अगाथा को एक लोकेट मिलता है जिसको सायद आने वाले एपिशोर में एक्सप्लें किया जाए इस लोकेट में मिडेन मदर और क्रोन का सैंबल दिखाया गया है जो कि सी स्नेल कावरी से बनी है और इस लोकेट में किसी के बाल भी है लेकिन किसके बाल है ये एक मिस्टरी है अब बात करते हैं अबरी प्लाजा का कैरेक्टर रियो विडाल और जोई लोग का कैरेक्टर टीन की तो इन दोनोंने अगाथा को उसकी रियल परसोना से मिलवाया है मतलब कि एगनेस को अगाथा हर्कनेस से रूबरू करवाते हैं और वांडा के मैजिकल स्पेल से आजात कराते हैं अब यहाँ आगाथा अपने वीच के फोर्म में आते ही अपने कपड़े उतारने लगती है और हमें एगनेस को अलग-अलग कोस्चुम में देखते हैं जो सारी ही उसने वांडा विजन में पहने थे इसमें Wanda के कई सारे रेफरेंस भी देखने को मिलते हैं जैसे की डेट बुडी के हाथ की काली उंगलिया जो डार्क होल्ड यूज करने से काली होती है वन्डा की ब्राउन हेर और वन्डा की साइन के साथ एलिजाबेट ओल्सन की डेट अब बर्थ और लाइबरेरी कार्ड पे डार्क होल्ड का फुल फॉर्म का रेफरेंस जो था डायलोग एंड रेटोरिक नोन हिस्ट्री ओफ लर्निंग एंड डिबेट इसके अलावों लोटी, हैरोल्ड, नॉम और जॉन इन सब का रेफरेंस देखने को मिलता है एक और नाम भी दिखाया जाता है निकोलस क्रैच जो पास्ट में अगाथा का बेटा था शायद और रियो वाइडल का अगाथा का हाथ चाटने के बाद एपिसोड यही खतम हो जाता है तो गाइ